दोस्तों, आज के इस वीडियो का टॉपिक है why 25 kV AC used in traction system. दोस्तों, जो हमारे railway के जो इंजन होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। पहला जो होता है वो डीजल से चलता है और जो तीस दूसरा होता है वो इलेक्ट्रिक से चलने वाला होता है। और जो इलेक्ट्रिक से चलने वाला इंजन होता है उसमें 25 kV AC system का यूज़ करते हैं। यहाँ पर ना तो 11 kV का यूज़ करते हैं, ना ही 33 kV का यूज़ करते हैं, ना ही 66 kV का यूज़ करते हैं। यहाँ पर 25 kV का ही यूज़ क्यों करते हैं तो इसका क्या कारण है, ये दोस्तों कई भाइयों का कमेंट आया था, उसके ऊपर मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों आज के इस वीडियो में ये क्लियर कर देंगे कि railway में 25 kV ही क्यों यूज़ करते हैं, 11 kV का यूज़ क्यों नहीं करते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू कर लेते हैं। दोस्तों होता है क्या है कि जो हमारा ट्रांसमिशन सिस्टम होता है, जो हमारा ट्रांसमिशन होता है, मान लीजिए इधर पहुंचाना है, मान लीजिए यहाँ पे ट्रांसमिशन सिस्टम है ये, यहाँ पर हमने 11 के वी दिया, अब यहाँ पर जो पावर जाएगा तो यहाँ पर 11 के वी जा रहा है या फिर 33 के वी जा रहा है, तो इसमें वोल्टेज बहुत ज़्यादा हो रहा है। दोस्तों जो ओम्स लॉ हमारा बोलता है, ओम्स लॉ हमारा जो हमारा कहता है वो कहता है कि अगर वोल्टेज बढ़ने पर करंट भी बढ़ेगा। लेकिन जो प्रैक्टिकल से प्रैक्टिकल की बात करें अगर, तो जहाँ की प्रैक्टिकल में क्या होता है कि पावर अगर हमारा वाटेज सेम है, फिक्स है, तो वोल्टेज बढ़ने पर करंट हमारा कम हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ओम्स लॉ में ऐसा नहीं होता है। ओम्स लॉ में वोल्टेज बढ़ने पर करंट बढ़ेगा और वोल्टेज कम होने पर करंट भी कम होगा। लेकिन अगर हम इसको किसी मोटर के साथ जोड़ देते हैं, अगर कोई हमारा मोटर होता है, जो हमारे ट्रेन का इंजन होता है उसमें मोटर लगा होता है और उस मोटर को चलाने के लिए 220 वोल्ट से भी हम इसको चला सकते हैं, हम 25 kV का यूज़ क्यों करें। या फिर मान लीजिए कि मोटर ट्रेन बहुत बड़ी है तो ट्रेन को चलाने के लिए मान लीजिए वोल्टेज कम पड़ गया तो यहाँ पर हम 440 भी यूज़ कर सकते हैं। तो जो ये मोटर होता है इसको, ये मोटर 25 kV से ना चला करके इसमें 25 kV तो सप्लाई आती है, लेकिन जो मोटर ऑपरेट होता है वो 440 वोल्ट से होता है। तो हमने 25 kV का सिलेक्शन यहाँ पे क्यों कर रहे हैं दोस्तों, इसका रीज़न ये है कि अगर हम वोल्टेज ज़्यादा कर देंगे, वोल्टेज अगर हमारा ज़्यादा हो जाएगा तो हमारा करंट कम हो जाएगा, करंट कम हो जाएगा तो हमका जो जो कंडक्टर का जो साइज है, जो हमारा वायर उसमें चल रहा है, इसका हमको साइज को ज़्यादा थिक नहीं करना पड़ेगा, ये थिन ही रहेगा, मतलब मोटा नहीं करना पड़ेगा, ये हमारा पतला रहेगा, ठीक है। अगर वोल्टेज बढ़ने से, अगर हम ओम के नियम के साथ चलें तो वोल्टेज बढ़ने से करंट भी बढ़ेगा, तो हमको जो इसका कंडक्टर है, इस कंडक्टर को हमको थिक करना पड़ेगा, मोटा करना पड़ेगा। तो ओम्स लॉ के अनुसार ये भी सही है, ओम्स लॉ भी सही है। और अगर प्रैक्टिकल लाइफ की बात करें, किसी मोटर की बात करें, तो वो भी सही है। दोस्तों मैंने इस पर एक वीडियो बना चुका हूँ मैं, पिछला वीडियो, कि वोल्टेज बढ़ने पर करंट कम होगा या ज़्यादा होगा। दोस्तों अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप जाके देख लीजिएगा। आपको ये railway में 25 kv का यूज़ क्यों करते हैं ये आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा, पूरा आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। और अगर आपसे इंटरव्यू में पूछा जाता है कि 25 kv का यूज़ क्यों करते हैं दोस्तों, आप इसको बता सकते हैं कि 25 kv का यूज इसलिए करते हैं। आप ये बता सकते हैं, एक लाइन का जवाब ये है कि अगर हम वोल्टेज ज़्यादा रखेंगे तो हमारा करंट कम हो जाएगा, क्योंकि जो हमारा इसमें मोटर लगा होगा railway में, उस मोटर का जो किलोवाट होगा, एचपी होगा, वाट होगा, ये हमारा फिक्स होगा, ये कोई कम या ज़्यादा या अप या डाउन नहीं होगा। तो यहाँ पर करंट भी हमारा फिक्स हो जाएगा। अब अगर करंट हमारा मान लीजिए 130 एम्पियर ले रहा है एग्जाम्पल के लिए, तो अगर हम 25 kv दे रहे हैं, 25 kv से हमने इसको बनाया 440 या फिर 415 वोल्ट बनाया। अब ये 415 वोल्ट हमारा जो एसी ड्राइव लगा होगा उसमें जाएगा, फिर हम इस मोटर को उसमें कनेक्ट कर देंगे। और ये जो मोटर दोस्तों इसमें यूज होता है ये ट्रैक्शन मोटर होता है। ट्रैक्शन मतलब लोड पड़ने पर ये इसकी स्पीड कम नहीं होती है, ये जर्क लोड इसमें नहीं आता है ट्रैक्शन मोटर में, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि अगर railway में 25 kv का यूज नहीं करेंगे तो यहाँ पर वोल्टेज अगर कम यूज करेंगे तो वोल्टेज कम होने से करंट हमारा बढ़ जाएगा, जिससे हमको जो railway में जो कंडक्टर होता है उसका साइज हमको बड़ा करने का पड़ेगा, मोटा करना पड़ेगा, जिससे ये कॉस्टली तो पड़ेगा ही, और साथ ही जो हमारे इसके पिलर लगे होते हैं, जो खंभे लगे होते हैं, यो भी इसका लोड, इसका वा-, वायर का वेट सह नहीं पाएंगे और हमारा जो फाउंडेशन होगा वो कमज़ोर हो जाएगा। तो बेसिकली इसका रीज़न यही होता है कि 25 kv इसीलिए ही यूज़ करते हैं। चलो क्लियर कर दूं, जहाँ पर पावर हमारा फिक्स रहेगा वहाँ पर वोल्टेज बढ़ने पर करंट हमारा कम होगा, और जहाँ पर पावर हमारा फिक्स नहीं है, पावर की कोई बात नहीं हो रही है, वहाँ पर वोल्टेज बढ़ने पर करंट भी हमारा बढ़ेगा और वोल्टेज कम होने पर करंट भी हमारा कम होगा। ये चीज़ दोस्तों आप बिल्कुल समझ लीजिएगा। अगर आपसे इंटरव्यू में पूछ लिया जाता है तो अगर आप इसका जवाब देंगे तो I hope कि आप पास हो जाएंगे, कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। और ओम्स लॉ के अनुसार, ओम्स लॉ में वोल्टेज बढ़ने पर करंट भी बढ़ेगा और वोल्टेज कम होने पर करंट भी हमारा कम होगा, क्योंकि यहाँ पर पावर की बात कहीं पर नहीं हो रही है। ओनली वोल्टेज का गुणा अगर वी आई का गुणा अगर आर में होगा तो वोल्टेज निकल जाएगा, वोल्टेज हमारा बढ़ जाएगा। और अगर आई का गुणा आई बराबर वी और आर का गुणा करेंगे तो हमारा करंट बढ़ जाएगा, ठीक है। दोस्तों आपको जानकारी कैसी लगी? अगर आपको इस वीडियो से संबंधित कोई भी डाउट हो तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं, मैं उसको अगली वीडियो में कवर करने की पूरी कोशिश करूंगा। नमस्कार दोस्तों।